हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नवरात्रों में सेंधा नमक क्यों खाना चाहिए। इसके बारे में पांच बहुत ज़रूरी बातें। सबसे पहले बता दूं कि सेंधा नमक को शुद्ध माना जाता है, इसीलिए नवरात्रों में इसका यूज़ किया जाता है। जो आयोडीन नमक है या फिर काला नमक है, जब इसे खाने योग्य बनाया जाता है तो रिफाइंड किया जाता है और बहुत सारे केमिकल का यूज़ किया जाता है, जिसके कारण ये शुद्ध नहीं रहता। लेकिन जब सेंधा नमक को इस्तेमाल योग्य बनाया जाता है तो किसी भी केमिकल का यूज़ नहीं किया जाता, इसीलिए इसे बहुत ही ज़्यादा शुद्ध माना जाता है। इसमें बहुत सारा कैल्शियम और पोटेशियम होता है जो कि हमें पोषण देता है। जब हम नवरात्रि रखते हैं तो वीकनेस आने नहीं देता अगर हम सेंधा नमक का यूज़ करते हैं। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नवरात्रों में सेंधा नमक खाने के और क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा है कि ये ब्लड प्रेशर को हमेशा कंट्रोल रखता है। विशेषज्ञों का तो ये भी कहना है कि हमें नॉर्मल रूटीन में भी सेंधा नमक का यूज़ अपने खाने को पकाने में करना चाहिए। इसके अलावा जिनके मसल में ऐंठन रहती है, मसल में दर्द रहता है, बॉडी में पेन रहता है, उनको भी हमेशा खाना पकाने में सेंधा नमक का यूज़ करना चाहिए। सेंधा नमक की तासीर शीतल मानी जाती है, इसीलिए आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए और आंखों को स्वच्छ रखने के लिए भी सेंधा नमक बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें बहुत सारा जिंक, आयरन, मैग्नीशियम होता है। इसके अलावा इसमें सोडियम बहुत कम होता है और पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है, जो कि हमारे हार्ट को हेल्दी रखने का काम करता है। इसके अलावा हमारे डाइजेशन को बेटर बनाने के लिए भी सेंधा नमक का यूज़ करना बहुत ही बेटर है। इसके अलावा हमारे डाइजेशन को बेस्ट बनाने के लिए भी और इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए भी खाना बनाने में सेंधा नमक का यूज़ करना चाहिए। ये हमें बहुत एनर्जी देता है। सेंधा नमक बॉडी में सेरोटोनिन और मेलाटोनिन हार्मोन का बैलेंस बनाकर रखता है, जो कि स्ट्रेस को दूर करते हैं। इसके अलावा ये हमारी बॉडी से टॉक्सिन को बाहर करता है और ब्लड के सर्कुलेशन को बेटर करता है। तो आज आपने इस वीडियो में जाना कि नवरात्रों में सेंधा नमक क्यों खाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.